नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel education first information 2.0 में। साथियों, ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में साथियों आपको कराने वाले हैं एम. ए. political science के फर्स्ट पेपर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो साथियों परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। यदि साथियों आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि एम. ए. political science से जैसे ही कोई अपडेट आती है हम अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप तक सबसे पहले पहुंचाते हैं। चलिए साथियों, बिना रुके वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले साथियों आपको बता दें, जो फर्स्ट पेपर है उसका पेपर कोड है जी एक सौ सत्तर। साथियों पेपर कोड आपका जी एक सौ सत्तर और बुक का नाम है राजनीतिक विचारधाराओं की परंपराएं। राजनीतिक विचारधाराओं की परंपराएं। साथियों इसका हम आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहे हैं। आज इस वीडियो में आपको हम दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाले हैं। किसके? धर्मशास्त्र के, जो आपकी पहली यूनिट है उसके धर्मशास्त्र के हम दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाले हैं। चलिए वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं। साथियों हमारे पास टाइम कम है तो इसलिए हम आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाले हैं। चलिए वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं। क्वेश्चन चार, मनुस्मृति में मनु द्वारा प्रतिपादित दंड नीति की विवेचना कीजिए। बुक का क्रम है साथियों प्रश्न चार, लेकिन इस वीडियो का हम पहला क्वेश्चन करा रहे हैं। इस वीडियो का आपके लिए पहला क्वेश्चन करा रहे हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है साथियों? मनुस्मृति में मनु द्वारा प्रतिपादित दंड नीति की विवेचना कीजिए। इसका हम उत्तर देखते हैं। दंड नीति साथियों ये आपको सबसे पहले ब्लैक डॉट से डालनी है दंड नीति। उसके बाद करना है, भारत के प्राचीन विद्वानों ने दंड शक्ति को बहुत अधिक महत्व प्रदान किया है। सप्तांग सिद्धांत में भी दंड को राज्य का एक महत्वपूर्ण अंग है। क्या है? यहाँ पर दंड का अर्थ सेना से लिया गया है। दंड को राजा धारण करता है और सभी राजा दंड धारण करने के लिए सक्षम अथवा योग्य नहीं होते हैं। केवल वही राजा दंड को धारण कर सकता है जिसमें सतोगुण की प्रधानता हो। वह वीरता, पराक्रम, योग्यता, बुद्धिमत्ता और ज्ञान, संयम आदि अनेक देवत्व क्या देवत्व गुणों से युक्त हो। मनु ने कहा कि दंड प्रजा पर शासन करता है, यह सबकी रक्षा करता है। जब सब व्यक्ति निद्रावस्था में होते हैं तो दंड जागता रहता है। मनु का यह विचार था कि व्यक्ति में अच्छी व बुरी दोनों प्रकार की प्रवृत्तियां होती हैं। बुरी प्रवृत्तियों के कारण मानव विनाश की ओर अग्रसर होता है और स्वार्थ सिद्धि में लिप्त रहता है। अच्छी प्रवृत्ति के कारण मानव जन कल्याणकारी कार्यों में संलग्न रहता है। अतः राज्य का वह कर्तव्य है कि वह ऐसी विकृत प्रवृत्ति वाले मानव की आसुरी प्रवृत्तियों का दमन करे तथा उसे सन्मार्ग पर ले चल, ले चले। मनु का यह विचार था कि राज्य की कार्यसिद्धि के लिए भगवान ने समस्त जीवों के, चलिए आगे चलते हैं साथियों।
धर्म स्वरूप पुत्र ब्रह्मा से तजो में दंड की सृष्टि की है। साथियों चलिए आगे देखते हैं विशेषता क्या है, इसकी विशेषता क्या है उसको देखते हैं। साथियों इससे पहले हमने फर्स्ट पेपर का भी हमने एक वीडियो बना दी है, यदि आपने अभी तक वो नहीं देखी है तो आप साथियों उसे देखें, उसमें आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके के क्वेश्चन आ रहे हैं। इसी तरीके से हम करा। साथियों हमने previous ईयर का भी पेपर अपलोड कर दिया अपने यूट्यूब पर, यदि आपने अभी तक वो नहीं देखा है तो आप उसे भी देखें, क्योंकि आपको उससे पता चल जाएगा कि जो क्वेश्चन है किस प्रकार के आते हैं। तो साथियों जो 2022 में आया था उसका हमने सॉल्यूशन कराया है और अपने यूट्यूब पर पेपर अपलोड भी किया है। चलिए आगे चलते हैं। क्या है ये विशेषताएं यानी गुण। विशेषताएं गुण दंड नीति की प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित हैं। कौन कौन सी हैं? पहला, दंड को राजा धारण करता है परंतु राजा भी दंड के अधीन रहकर कार्य करता है। दूसरा, दंड समस्त स्थावर एवं जंग में जड़ एवं चेतन के भोग को प्राप्त करने वाला होता है। तीसरा, दंड समाज में सुव्यवस्था बनाए रखकर वर्णाश्रम धर्म की रक्षा करने वाला होता है। चौथा, दंड के बिना राजा पुरुष विहीन हो जाता है। दंडयुक्त राजा को पुरुष तथा दंडविहीन राजा को स्त्री के समान माना जाता है। पांचवा, दंड का समुचित एवं न्यायपूर्ण प्रयोग करना चाहिए, अन्यथा यह संपूर्ण प्रजा को नष्ट कर देता है। छठा, दंड राज्य की प्रभु सत्ता का प्रतीक होता है और राजा राज्य का प्राण होता है। जिस प्रकार प्राण के अभाव में शरीर मृत्यु को प्राप्त हो जाता है, यानी जिस प्रकार प्राण के अभाव में शरीर मृत्यु को प्राप्त हो जाता है, उसी प्रकार दंड के अभाव में राज्य का विनाश हो जाता है। प्रभु सत्ता दंड में ही निहित होती है। जो साथियों प्रभु सत्ता होती है वो दंड में ही निहित होती है। सातवां साथियों, दंड प्रजा में आज्ञा पालन की भावना को उत्पन्न करता है। दंड के भय से भयभीत होकर ही प्रजा राजा के आदेशों का पालन करती है। चलिए आठवीं की तरफ चलते हैं साथियों। आदेशों का पालन करती है। आठवां, दंड के भय से समस्त प्राणी अपने अपने कार्यों में संलग्न रहते हैं तथा दूसरे के कार्यों में कोई अवरोध उत्पन्न नहीं करते। नेक्स्ट, दंड के प्रकार। दंड के प्रकार मनु ने दंड के निम्नलिखित प्रकारों का वर्णन किया है। चलिए कौन से हैं देखते हैं। पहला, चिग्दगण। क्या?
पहला साथियों, चिक दंड। चिक दंड से तात्पर्य यह है कि अपराधी अपना अपराध स्वीकार कर लेता है तो उसे केवल कठोर वचन कहकर ही मुक्त किया जा सकता है। और सेकंड, अर्थदंड। अर्थदंड कुछ अपराधों के लिए अपराधी को शारीरिक दंड न देकर केवल आर्थिक दंड, जुर्माना देकर ही छोड़ देने की व्यवस्था होती है। नेक्स्ट, तीसरा, वाकदंड। यदि अपराधी का अपराध गंभीर प्रकृति का न हो तो तथा वह अल्पवयस्क की श्रेणी में आता हो तो उसे केवल चेतावनी देकर ही अपराध से मुक्त किया जा सकता है। चौथा, मृत्युदंड। यदि अपराधी ने गंभीर प्रकृति का अपराध किया है तो उसको शारीरिक दंड के अंतर्गत मृत्युदंड भी प्रदान किया जा सकता है। पांचवा, जाति बहिष्कार का दंड। अपराध की प्रकृति को देखते हुए कभी-कभी अपराधी को जाति अथवा समाज के बहिष्कृत करने का भी दंड दिया जा सकता है। ऐसी स्थिति में समाज व्यक्ति से संबंध विच्छेद कर लेता है। छठा, संपत्ति से वंचित करने का दंड। इस दंड के द्वारा अपराधी की संपूर्ण संपत्ति का अपहरण कर लिया जाता है तथा उसे संपत्ति से वंचित कर दिया जाता है। और साथ ही सातवां, निर्वासन। निर्वासन दंड। इस दंड के द्वारा अपराधी को देश निकाला दे दिया जाता है, फिर वह राज्य की सीमाओं में प्रवेश नहीं कर सकता। नेक्स्ट, दंड का विधान। जो साथियों दंड का विधान है, चलिए उसकी तरफ देखते हैं। दंड का विधान। मनु ने दंड प्रदान करते समय न्यायाधीश को निष्पक्ष रहने का परामर्श दिया है। दंड की मात्रा अपराध की प्रकृति मात्रा के अनुकूल ही होनी चाहिए। मनु के शब्दों में अनुबंध को समझकर देश, काल तथा परिस्थिति के अनुसार अपराध की लघुता एवं गुरुता के ऊपर विचार करना चाहिए तथा अपराधी को सामर्थ्य सामर्थ्य के अनुसार दंड देना चाहिए। मनु ने दंड के दस स्थानों का वर्णन किया है। लिंग, उदर, जिह्वा, हाथ, पैर, नेत्र, कान, नासिक, धन एवं देह। ये मनु ने दस प्रकार के जो दंड है उसका वर्णन किया है। नेक्स्ट, राजा दंड शक्ति के अधीन, यानी राजा दंड शक्ति के अधीन। यद्यपि राजा दंड शक्ति को धारण करता है परंतु वह दंड से ऊपर नहीं है। राजा उस से ऊपर धर्म की शक्ति है। राज्य में सर्वोच्च शक्ति संपन्न संस्था न्याय न्यायालय धर्मसभा होती है, होती थी, जो राजा को दंड के संबंध में परामर्श देती थी। इस न्यायिक संस्था में विधिवेत्ताओं, ब्राह्मणों तथा विद्वानों पुरुषों को सम्मिलित किया जाता था। राजा को इनका परामर्श अनिवार्य रूप से मानना होता था। राजा दंड विधि का निर्माण, निर्माता नहीं वरन उसका केवल व्याख्याकार है। राजा को दंड धारण करते समय निष्पक्ष रूप से समस्त परिस्थितियों पर विचार विमर्श कर लेना चाहिए। दंड देने से पूर्व राजा को यह भी पूर्ण रूप से निश्चित कर लेना चाहिए कि जिसे दंड दिया जा रहा है वह दंड पाने का अधिकारी है भी अथवा नहीं, क्योंकि अनुचित रूप से दंड देने पर राजा स्वयं पाप का भागी होता है तथा उसके राज्य का विनाश होने लगता है। निर्दोष को दंड देना अन्यायपूर्ण, अनैतिक, चलिए आगे देखते हैं, अन्यायपूर्ण, अनैतिक तथा अधर्म होता है। इसलिए राजा को दंड का प्रयोग विवेक द्वारा निष्पक्षता से शस्त्रानुकूल करना चाहिए। मनु ने राजा को यह भी परामर्श दिया है कि न्यायालय में कुल धर्म, जातिहीन देश धर्म की प्रतिष्ठा करें, जिससे न्यायालय दंड देते समय अपना आचरण धर्मानुकूल बनाने का यथासंभव प्रयत्न करें। मनु ने दंड व्यवस्था की विस्तृत तथा सूक्ष्म व्याख्या की है। उन्होंने दंड को राज्य में सर्वोच्च स्थान प्रदान किया है। दंड को संप्रभुता का रूप माना गया है। दंड राजा में निहित है, परंतु वह दंड से किसी भी रूप से ऊपर नहीं है। धर्म को दंड की सत्ता से ऊपर रखा गया है। उपरोक्त विवरण से यह पूर्णतः स्पष्ट हो जाता है कि भारतीय विद्वानों ने दंड का तो विधान किया है, परंतु उसके प्रयोग के लिए पूर्ण सावधानी, निष्पक्षता, विवेकशीलता तथा धर्मशास्त्रों के विचारों को पूरा सम्मान देने का परामर्श दिया है। कौटिल्य ने गलत निर्णय देने पर न्यायाधीशों को भी दंड देने का सुझाव दिया है। कौटिल्य के अनुसार न्यायाधीशों को न्यायी छल प्रपंच से रहित, निष्पक्ष, जनप्रिय एवं सबके विश्वास का पात्र होना चाहिए। मनु का विचार था कि दंड का उद्देश्य अपराधों की संख्या में कमी करना, अपराधियों का हृदय परिवर्तन करना तथा भावी अपराधियों को अपराध करने से रोकना। ये साथियों इसका आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ चलते हैं। आज का हमारा सेकंड क्वेश्चन है, लेकिन जो बुक की सीरीज में है साथियों वो पांचवा क्वेश्चन है, जो बुक में है वो पांचवा, लेकिन जो हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहे हैं उसके लिए आज आपका दूसरा क्वेश्चन है। आज इस वीडियो हम आपको लिए दो क्वेश्चन कराएंगे साथियों। चलिए देखते हैं।
प्रश्न पांच यानी सेकंड, मनु के राजनीतिक चिंतन का महत्व लिखिए। मनु के राजनीतिक चिंतन का महत्व लिखिए। चलिए उत्तर देखते हैं साथियों। प्राचीन भारत के राजनीतिक चिंतन में मनु का अग्रणी स्थान है। वे प्रथम विचारक थे जिन्होंने अराजकता की स्थिति का अंत कर सुशासन की स्थापना पर बल दिया था। मनु ने शासक यानी राजा के गुणों की विस्तृत रूप से चर्चा की, क्योंकि राजा के हाथों में दंड की शक्ति होती है। मनु का आदर्श राजा प्लेटो के दार्शनिक राजा से गुणों की तुलना में किसी भी रूप से कम नहीं है। प्राचीन राजशास्त्र प्राचीन राजशास्त्र में सिद्धांतों के निरूपण की दृष्टि से मनु के चिंतन के महत्व को निम्न प्रकार से व्यक्त किया जा सकता है। चलिए कौन कौन से हैं उनको देखते हैं साथियों। पहला, राजा की सीमित सत्ता का प्रतिपादन। राजा की सीमित शक्ति का प्रतिपादन। यदि मनु ने राजा की उत्पत्ति के देवी सिद्धांत का समर्थन किया, परंतु उसके साथ साथ राजा की सीमित सत्ता का भी प्रतिपादन किया है। मनु का विचार राजा के देवी अधिकारों को मान्यता प्रदान करके निरंकुश राजतंत्र के समर्थन का नहीं था, वरन उन्होंने राजा के देवी अधिकारों को इसलिए मान्यता प्रदान की जिससे राजा प्रजा के प्रति अपने व्यवहार में अपने देवी दायित्वों को समझे तथा धर्मानुकूल आचरण करे। इस प्रकार मनु द्वारा प्रतिपादित राज्य की देवी उत्पत्ति का सिद्धांत निरंकुश राजतंत्र का पथ प्रशस्त करने के स्थान पर राजा को धर्म व सदाचार के नियमों के अनुसार शासन सत्ता का प्रयोग करने के लिए प्रेरित किया है। यह मनु का राजनीतिक चिंतन को बहुत बड़ा योगदान है। यह मनु के राजनीतिक चिंतन को बहुत बड़ा योगदान है। चलिए आगे देखते हैं। चलिए सेकंड सेकंड देखते हैं साथियों, संप्रभु सेकंड देखते हैं साथियों, संप्रभुता, राजधर्म तथा राष्ट्रीयता जैसी अवधारणाओं पर प्रकाश डालना। मनु ने अपने राजनीतिक चिंतन में संप्रभुता, राजधर्म तथा राष्ट्रीयता आदि अवधारणाओं पर प्रकाश डाला है। सामान्यतः प्रशासन कर व्यवस्था, न्यायिक प्रशासन, परराष्ट्र संबंध, दूत व्यवस्था, युद्ध के नैतिक नियम आदि के संबंध में मनु ने जिन सिद्धांतों का प्रतिपादन किया है वे यथार्थ की कसौटी पर खरे उतरे हैं। यदि उनको व्यवहार में परिणत किया जाए तो आधुनिक राष्ट्रों की अनेक प्रकार की समस्याओं का निदान हो सकता है तथा सच्चे अर्थों में लोक कल्याणकारी राज्य का मार्ग प्रशस्त हो सकता है। तीसरा, मानव मात्र की में कर्तव्यों तथा स्वधर्म पालन पर बल देना। मानव मात्र में कर्तव्यों तथा स्वधर्म पालन पर बल देना। मनु का राजनीतिक चिंतन की दिशा में यह महत्वपूर्ण योगदान है कि उन्होंने मानव मात्र के कर्तव्यों तथा स्वधर्म पालन पर अत्यधिक बल दिया है। अपने दायित्वों की पूर्ति करके तथा स्वधर्म का पालन करते हुए संपूर्ण मानव जाति सुख एवं शांति से अपना जीवन व्यतीत कर सकती है। मनु ने ऐसी कानूनी पद्धति तथा राजधर्म का वर्णन किया है जिसमें सभी वर्गों व वर्णों के व्यक्तियों के कर्तव्यों की सटीक व्याख्या है। इस संबंध में अल्तेकर का विचार काफी सार्थक प्रतीत होता है। चलिए देखते हैं साथियों ये क्या कहते हैं अल्तेकर। यदि साथियों आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि एम ए पॉलिटिकल साइंस जैसी कोई इन्फॉर्मेशन आती है और चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय की जो भी कोई लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आती है हम अपने यूट्यूब के माध्यम से साथियों आप तक सबसे पहले पहुंचाते हैं। साथियों आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कर दें। साथियों आपको लाइक में कुछ नहीं जाता और साथियों सब्सक्राइब में कुछ नहीं जाता। साथियों जब लाइक और सब्सक्राइब अच्छे आते रहते हैं तो हमारा मोटिवेशन होता है तो हम वीडियो आपको देते रहते हैं। साथियों आपने जो हमने फर्स्ट वीडियो डाली थी उसमें आपका प्यार सबसे अच्छा रहा था। ऐसी आप साथियों इस वीडियो में प्यार अच्छा दोगे तो हम संपूर्ण पेपर को आपको कराएंगे ही कराएंगे। देखते हैं, चलिए साथियों आगे देखते हैं। अल्तेकर मनुस्मृति कौटिल्य के अर्थशास्त्र की तुलना में जनता के लिए एक समग्र आचार संहिता के रूप में अधिक महत्वपूर्ण बन गई है, क्योंकि उसमें केवल राज्य के संगठन व समस्याओं के चित्रण की अपेक्षा संपूर्ण सामाजिक दर्शन का विवेचन हुआ है। चौथा, यथार्थ दर्शन पर आधारित विचार। मनु ने अपने विचारों में आदर्श की ऊंची उड़ान नहीं भरी है, वरन उनके विचारों में यथार्थवादी एवं व्यवहारवादी चिंतन के दर्शन होते हैं। उनके सभी विचार नैतिकता से परिपूर्ण हैं। मनु की व्यवस्था को धर्मतंत्री राजा राज्य की संज्ञा प्रदान नहीं की जा सकती, क्योंकि धर्म के संबंध में उनकी धारणा में संकीर्णता के दर्शन नहीं होते हैं। मनु का चिंतन तो व्यापक मानवीय धर्म पर आधारित है। डॉक्टर युवराज जैन के शब्दों में पुराणों के प्रथम मानव मनु भारतीय राजदर्शन के भी प्रथम एवं प्रमुख प्रकाश स्तंभ थे, जिससे आज भी सार्वजनिक जीवन तथा राजनीति के क्षेत्र में प्रेरणा प्रेरणा ग्रहण की जा सकती है। चलिए साथियों पांचवें की तरफ चलते हैं। पांचवा, विधि प्रणेता दंड तथा न्याय व्यवस्था के प्रवर्तक मनु ने मानवीय जीवन के सभी पक्षों के संबंध में नियमों की एक बड़ी श्रृंखला मनुस्मृति में व्यक्त की है। मनुस्मृति को वर्तमान समय में विधि शास्त्र के महत्वपूर्ण ग्रंथ के रूप में स्वीकार किया जा सक, जा चुका है। न्यायाधीश किसी जटिल कानून की व्याख्या करते समय मनुस्मृति का सहारा लेते हैं। प्राचीन भारत की दंड तथा न्याय व्यवस्था का आधार भी मनु के विचार ही हैं। मनु की न्याय व्यवस्था में वर्तमान समय में के समान दो प्रकार के विवादों का उल्लेख मिलता है। हिंसा आचरण यानी हिंसक आचरण तथा व्यवहार से उत्पन्न विवाद तथा धन संबंधी विवाद। मनु ने साक्ष्य के संबंध में भी व्यापक रूप से चर्चा की है कि मनु ने न्याय की निष्पक्षता पर बहुत बल दिया है तथा यह भी कहा है कि दंड देते समय किसी के साथ भी भेदभाव नहीं करना चाहिए। दंड दे, देने का कार्य भावना व दुर्भावना से अलग रहकर किया जाना चाहिए। इस प्रकार से हम यह कह सकते हैं कि मनु ने न्याय के सैद्धांतिक विवेचन के साथ साथ न्यायाधीशों की योग्यता, न्यायपालिका के संगठन, न्याय प्रक्रिया, अपराधों व दंड के वर्गीकरण आदि का व्यवस्थित विवेचन करके एक पूर्ण न्यायिक दर्शन प्रस्तुत करने का सफल प्रयास किया है, जिनको भारतीय न्यायशास्त्र में मनु के मौलिक योगदान के रूप में याद किया जा जाता है। मनु के न्याय व्यवस्था में ऐसे अनेक तथ्यों का समावेश है जिनको जिनको चलिए छात्रों आगे देखते हैं, जिनको वर्तमान समय में भी अपनाया, अपनाना लाभकारी होगा। चलिए साथियों छठे की तरफ चलते हैं। छठा, राजकोष तथा अर्थव्यवस्था संबंधी विचारों का प्रणेता। राजकोष तथा अर्थव्यवस्था संबंधी विचारों का प्रणेता मनु ने इस बात पर बल दिया था कि राज्य के कुशल प्रशासन के लिए धन धान्य से परिपूर्ण कोष की आवश्यकता होती है, जिनमें उत्तम अर्थव्यवस्था की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। मनु कर व्यवस्था के संबंध में प्रजा राज्य के सैद्धांतिक तथा अधिक कर निषेध सिद्धांत का प्रतिपादन करते हैं, जो वर्तमान समय में भी अपना महत्व रखता है। उनका संपूर्ण चिंतन लोक कल्याण लोक कल्याण के लिए समर्पित था। तभी उन्होंने इस बात पर बहुत जोर दिया कि गरीब जनता पर कर का भार कम तथा समृद्ध व्यक्तियों पर कर का भार अधिक होना चाहिए। राजकोष यानी अर्थशास्त्र में ये ये कहा गया कि जो गरीब जनता उस पर भार कम और जो पैसे वाले हैं यानी समर्थ वृद्धि समर्थ व्यक्ति हैं उनके पास जो कर का भार है उस पर अधिक होना चाहिए। सातवां, पर राष्ट्र संबंधी विचारों का प्रतिपादन। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के विविध पक्षों पर मनु ने प्रकाश डालने का प्रयास किया है। मनु ने अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्रों में शक्ति संतुलन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। मनु द्वारा प्रतिपादन षड्गुण क्या षड्गुण्य नीति, विभिन्न उपाय तथा मंडल सिद्धांत वर्तमान समय में भी किसी देश की विदेश नीति के महत्वपूर्ण सिद्धांत माने जा सकते हैं। मनु ने राष्ट्रवाद तथा अंतर्राष्ट्रवाद में अद्भुत समन्वय स्थापित किया है तथा यही समन्वय वर्तमान गंभीर अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों में विश्व शांति का आधार बन सकता है। मनु ने युद्ध के स्थानों पर शांति पर बल दिया है। उन्होंने इस बात का उन्होंने इस बात का समर्थन किया है कि युद्ध को केवल अंतिम विकल्प के रूप में ही अपनाया जाना चाहिए। पहले कूटनीति साधनों से ही झगड़ों का समाधान खोजने का प्रयास करना चाहिए। यदि समस्या का समाधान न हो तभी युद्ध का सहारा लेना चाहिए। मनु के कूटनीति संबंधी विचार उन्हें वर्तमान अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के विद्वानों की पहली कतार में खड़ा कर देते हैं। आठवां, संपूर्ण सामाजिक जीवन का स्पष्ट सुव्यवस्थित दर्शन। साथियों देखते हैं इसे। मनु ने केवल राजनीतिक चिंतन राजनीतिक चिंतक हैं, वरन उन्होंने मनुस्मृति में समाज की सामाजिक तथा आर्थिक व्यवस्थाओं पर भी महत्वपूर्ण विचार व्यक्त किया है। उन्होंने भारतीय समाज को वर्ण व्यवस्था एवं आश्रय व्यवस्था प्रदान की है। स्त्री पुरुष में एक दूसरे के प्रति दायित्व निर्धारित किए हैं तथा स्त्री पुरुषों के बीच संपत्ति के विभाजन का भी विधान किया है। मनु ने अपनी सामाजिक व्यवस्था में स्त्रियों के हितों की सुरक्षा करने का करने पर विशेष बल दिया है। मनु ने उस समय अपना सामाजिक दर्शन प्रस्तुत किया है जब विश्व में अनेक भागों में अराजकता अनेक भागों में अराजकता की स्थिति व्याप्त थी। मनु के विचारों से हमें यह महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है कि उस समय भारतीय समाज सुव्यवस्थित था तथा समाज की यह सुव्यवस्था मनु की महानतम देने के देन के रूप में स्वीकार की जाती है। उनके विचार वर्ण व्यवस्था के संबंध में थे, जाति व्यवस्था के संबंध में नहीं थे। प्राचीन वर्ण व्यवस्था ज्ञान तथा कर्म पर आधारित थी, जन्म के द्वारा अपनाई गई जाति व्यवस्था पर आधारित नहीं थी। मनु के सामाजिक तथा राजनीतिक दर्शन की प्रभावशीलता, व्यवहारिक उपयोगिता तथा महत्व इस बात से स्वयं सिद्ध है कि वर्तमान समय में भी मनुस्मृति को हिंदू सामाजिक व्यवस्था के संदर्भ में ग्रंथ के रूप में स्वीकार किया जा, जाता है। मनुस्मृति विधि शास्त्र पर लिखी गई अमूल्य कृति है। क्या? मनुस्मृति विधि शास्त्र पर लिखी गई अमूल्य कृति है। साथियों, ये आज के हमने दो क्वेश्चन देखे हैं। यदि चाहते हो आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे और वीडियो आपको हम देते रहें। साथियों, आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें, क्योंकि टाइम कम है और साथियों टाइम कम है इसलिए हम आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराएंगे। साथियों, अगली वीडियो में हम अर्थशास्त्र क्वेश्चन कराएंगे। अर्थशास्त्र यानी अर्थशास्त्र एम ए पॉलिटिकल साइंस में जो आपके पहला यूनिट है धर्मशास्त्र और अर्थशास्त्र। साथियों धर्मशास्त्र हमारी कंप्लीट हो गई और अर्थशास्त्र कराएंगे। चलिए साथियों यहीं तक। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे और वीडियो आपके लिए हम देते रहें। साथियों इस बुक का पेपर कोड है जी एक सौ सत्तर, जी एक सौ सत्तर जिसे हम करा रहे हैं और उसका बुक का नाम है साथियों राजनीतिक विचारधाराओं की परंपराएं। चलिए साथियों यहीं तक, धन्यवाद।